Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 1 के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो चैप्टर्स हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप तो राइट साइड कॉर्नर पे आपको एक पॉपअप नोटिफिकेशन दिखेगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो आइए हम लोग यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कहता है a field is in the shape of a rectangle whose length is 130 metre and breadth is 95 metre respectively. Find the cost of fencing the field at rupees twenty per metre. तो अभी ना हमारा यहाँ पे एक फील्ड दिया हुआ है और वो रेक्टेंगल है, ठीक है। तो अभी हमको यहाँ पे क्या निकालना है, कॉस्ट निकालना है फेंसिंग का। तो सबसे पहले हम यहाँ पे Perimeter निकालेंगे। तो Perimeter का हमारा फॉर्मूला यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा हो जाएगा two into L plus B होगा, ठीक है। अब Perimeter हम लोग क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर बाउंड्री लेंथ चाहिए, हम लोग को यहाँ पे फेंसिंग करना है। तो आइए हम यहाँ पे वैल्यूज़ को पुट कर लेते हैं। ये हमारा एल कितना हो रहा है, तो एल यहाँ पे देखिए 130 मीटर, हम यहाँ पे 130 मीटर नोट कर लेंगे। और ब्रेथ हमारा यहाँ पे 95, तो हम यहाँ पे 95 रख देंगे। ओके, ये हमारा किसमें आ जाएगा, मीटर में आ जाएगा। अभी इसको हम ऐड कर लेते हैं, फिर 2 से पहले मल्टीप्लाई करेंगे, बाद में पहले ऐड कीजिए। तो 9 यहाँ पे हमारा 5 रहेगा, 9 और 3 हमारा 12 के लिए 2 आ रहा है, 1 हमारा अभी भी कैरी है, और ये 1 और 2 हमारा कितना हो गया, 225 हो गया। तो फिर से इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे 2 से, तो ये हमारे पास हो जाता है 450, ठीक है। तो 450 मीटर हमारा क्या आ गया, बाउंड्री लेंथ आ गया। अब यहाँ पे हम लोग नोट कर सकते हैं कॉस्ट ऑफ फेंसिंग, ठीक है। तो आइए हम कॉस्ट ऑफ फेंसिंग यहाँ नोट कर लिए। अभी कॉस्ट ऑफ फेंसिंग हमारा कितना होगा, तो यहाँ पे हमारा बाउंड्री लेंथ कितना आ गया है 450, और रेट क्या है तो ट्वेंटी रुपीज़ लग रहा है एक मीटर का। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, 20 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा कितना कॉस्ट आएगा फेंसिंग का वो यहाँ निकल जाएगा। तो 45 को अगर 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास 90 आता है, और यहाँ पे 2 जीरो हमारे पास आ जाएंगे, तो हमारा क्या आ गया 9000। तो 9000 हम लोग को यहाँ पे लग जाएगा कॉस्ट फेंसिंग का। ओके, क्वेश्चन नंबर सेकंड में कहता है Akshay goes 3 times around a rectangular field whose length and breadth are 25 meter and 19 meter respectively. How much distance does he cover? तो आप देखिए यहाँ पे कहा गया है कि अक्षय जो है ना एक रेक्टेंगुलर फील्ड में उसके चारों तरफ 3 टाइम्स जाता है, यानी कि 3 चक्कर लगाता है, ठीक है। तो 3 टाइम्स यानी 3 चक्कर लगा रहा है, तो हम लोग को बताना है कि कितना डिस्टेंस वो कवर करता है। तो सिंपल है, हम लोग पहले यहाँ पे इसका बाउंड्री लेंथ निकालेंगे, यानी कि Perimeter निकालेंगे, और Perimeter निकालने के बाद हम 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर यहाँ पे आएगा। पहले हम लोग यहाँ पे बना लेते हैं एक रेक्टेंगुलर फील्ड, इसका नाम हम लोग कुछ भी दे सकते हैं। चलिए पी एल ए वाई में यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। आप कुछ और भी दे सकते हैं। यहाँ पे लेंथ हमारा कितना दिया हुआ है तो 25 मीटर्स और ब्रेथ दिया हुआ है 19 मीटर्स, ये नोट कर लिए। हम लोग यहाँ पे सबसे पहले क्या निकालेंगे ना, Perimeter यानी कि बाउंड्री लेंथ निकालने वाले हैं, ठीक है। तो Perimeter ऑफ द फील्ड हमारा हो जाएगा two into L plus B, ये फॉर्मूला हुआ करता है। अब यहाँ पे टू और एल का वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी फाइव और बी का वैल्यू कितना है तो नाइनटीन। इतना क्या हमारा आएगा यहाँ पे मीटर में देख लीजिए, मीटर में दिया हुआ वैल्यूज हमारा। हम यहाँ पे टू और इसको ऐड कर लेते हैं तो ट्वेंटी फाइव में अगर नाइनटीन ऐड करते हैं तो फोर्टी फोर आता है, ठीक है, फोर्टी फोर मीटर। इसको टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ पे एटी एट मीटर हमारा आ गया बाउंड्री लेंथ। अभी बाउंड्री लेंथ आ गया हमारे पास। अब हमको क्या करना पड़ेगा, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके पता चलेगा कि कितना डिस्टेंस कवर किया है, क्योंकि यहाँ पे थ्री टाइम्स राउंड लगा रहा है। तो नोट कर लेते हैं डिस्टेंस कवर्ड बाय अक्षय, और ये हमारा हो जाएगा three multiplied by boundary length. Boundary length हमारा एटी एट आया है, थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए तो एट थ्री जा कितना हो गया ट्वेंटी फोर। अभी टू हमारे पास रह गया कैरी, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और टू ऐड किए twenty six, two hundred and sixty four metre हम लोगों का यहाँ पे बन गया आंसर। यानी इतना डिस्टेंस कवर कर लेगा यानी तीन चक्कर में। यहाँ पे हमारे पास जो दिया हुआ है क्वेश्चन, इसमें से ये कहता है कि जो फील्ड है वो कैसा है ना, स्क्वायर फील्ड है। The length of one side of a square field is twenty five metre, और जो साइड का लेंथ दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है तो ट्वेंटी फाइव मीटर है। कहा गया है find the cost of fencing at the rate of rupees eighteen per metre. तो फिर से हम लोग को यहाँ पे जो स्क्वायर फील्ड है इसका हमको निकालना पड़ेगा बाउंड्री लेंथ, बाउंड्री लेंथ आने की इसका Perimeter निकालना होगा। तो पहले हम लोग यहाँ पे एक स्क्वायर फील्ड यहाँ पे बना लेते हैं, इसका नाम कुछ भी दे सकते हैं। सपोज कीजिए कि आर ओ एस ई हमने यहाँ पे नाम दे दिया, ठीक। अब यहाँ पे इसका जो साइड है वो कितना है तो ट्वेंटी फाइव मीटर, तो ट्वेंटी फाइव मीटर हम लोग यहाँ पे नोट कर लिए। अब इसका हमको निकालना पड़ेगा क्या, पहले तो इसका बाउंड्री लेंथ निकालना पड़ेगा और उसके बाद हम रेट से मल्टीप्लाई करेंगे तभी हमको कॉस्ट निकल जाएगा। हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे Perimeter ऑफ द फील्ड, और ये फील्ड स्क्वायर शेप का है, देख सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे होगा फोर इंटू साइड होगा, ठीक है, लेंथ ऑफ द साइड फोर, और यहाँ पे साइड का लेंथ कितना है तो ट्वेंटी फाइव मीटर। इसको फोर से मल्टीप्लाई करने से हम लोग को मिल जाता है हंड्रेड मीटर। तो हंड्रेड मीटर हमारा क्या हो गया, आ, ये बाउंड्री लेंथ हो गया, यानी कि चारों बगल का लेंथ हो गया। अब इसमें फेंसिंग करना है तो फेंसिंग का रेट क्या है एटीन रुपीज़, तो एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे नोट करेंगे हम लोग सो कॉस्ट ऑफ फेंसिंग यहाँ पे 100 मीटर है और एक मीटर का खर्च कितना आ रहा है 18 रुपीज़, ठीक है। तो 18 से मल्टीप्लाई कर लिए तो हमारे पास यहाँ पे 18 पे two zero that is one thousand and eight hundred हम लोगों का बन जाता है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग 4 यहाँ पे सॉल्व करेंगे और क्वेश्चन नंबर 4 में कहता है Raju ran around a rectangular garden of length 30 metre and breadth 15 metre. तो राजू जो है वो दौड़ लगाया रेक्टेंगुलर गार्डन के चारों तरफ और उसका लेंथ और ब्रेथ यहाँ पे दे दिया है। मान लेते हैं कि ये हमारा रेक्टेंगुलर गार्डन है और इसका लेंथ की यहाँ पे बात करें तो लेंथ हमारा 30 मीटर देखा, 30 मीटर दिया हुआ है और ब्रेथ यहाँ पे कितना दिया हुआ है तो 15 मीटर, इसको भी हम यहाँ पे मार्क कर लेते हैं। अब इस गार्डन का हम कुछ नाम भी रख सकते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे नाम रखते हैं डी ए आर के, और भी आप कुछ नाम रख सकते हैं। उसके बाद दूसरा यहाँ पे है, कहता है आ, Manu ran around a square field, Manu ran around a square field of side 35 metre, who covered more distance and by how much. तो यहाँ पे मानू जो है वो रन किया, दौड़ लगाया स्क्वायर फील्ड के चारों तरफ और स्क्वायर फील्ड का यहाँ पे हमारे पास दिया गया है आ, साइड, साइड कितना दे रखा है तो ये दिया हुआ है 35 मीटर। हम लोग यहाँ पे 35 मीटर मार्क कर लिए। अब इसका भी हम लोग यहाँ पे कुछ नाम रख सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम लोग नाम रखते हैं पी ओ एस टी, कुछ और भी नाम आप दे सकते हैं। ओके, अभी हमको बताना है कि ज़्यादा डिस्टेंस कौन कवर किया है, तो इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसका निकालना पड़ेगा बाउंड्री लेंथ यानी Perimeter, और यहाँ पर भी निकालना पड़ेगा बाउंड्री लेंथ यानी Perimeter. तो आइए हम इसको कैलकुलेट करते हैं। तो पहले हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं डिस्टेंस कवर्ड बाय राजू, और ये हमारा हो जाएगा two into L plus B. Okay, चूँकि राजू रेक्टेंगुलर गार्डन के चारों तरफ दौड़ लगाया तो यहाँ पे 2 और ये हमारा एल का वैल्यू कितना 30 यहाँ पे नोट किए, और ब्रेथ हमारा कितना 15, इतना हमारा मीटर आ जाएगा। तो ये 2 पहले ऐड कर लीजिए, तो ऐड करने से हम लोग को 45 मीटर, और इसको अगर 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमारे पास आता है 90 मीटर्स। तो राजू यहाँ पे 90 मीटर्स डिस्टेंस ट्रेवल कवर किया है। अब यहाँ पे लोग मानू की बात करते हैं, तो नोट करेंगे हम लोग यहाँ पे डिस्टेंस कवर्ड बाय मानू, और इसका हमारा बाउंड्री लेंथ यानी perimeter 4 into length of side होगा, और 4 यहाँ पे लेंथ साइड का कितना है तो ये है हमारा थर्टी फाइव मीटर, ठीक है। तो 35 मीटर रख दिए, इसको हमको 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
तो फाइव फोर जा ट्वेंटी हो रहा है, फोर थ्री जा ट्वेल्व और टू हमारा फोर्टीन, यानी कि वन हंड्रेड एंड फोर्टी मीटर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Perimeter की डिस्टेंस ज़्यादा कौन कवर किया है, मानू ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया है और ये 140 मीटर डिस्टेंस कवर किया है। राजू कितना डिस्टेंस कवर किया है, तो 90 मीटर्स। तो ज़्यादा डिस्टेंस यहाँ पे मानू कवर किया है। अब कहता है बाय हाउ मच, तो हम यहाँ पे डिफरेंस निकाल लेंगे। तो हम लोग यहाँ पे नोट कर लेते हैं, so Manu covered more distance by, यहाँ पे डिफरेंस कितना हो जाएगा, तो ये हमारा है 140 और ये 90, तो 140 में अगर हम लोग 90 माइनस कर ले तो आप देखिएगा यहाँ पे कितना मिल जाता है हमारे पास 50, तो 50 मीटर्स। तो यहाँ पे लिखेंगे Manu covered more distance by fifty metres और ये हम लोगों का हो गया आंसर। ठीक है, बस इतना हम लोगों को करना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हम लोग सॉल्व करेंगे। कहता है Vineet wants to polish the floor of a room which is 140 centimetre long and 120 centimetre wide. तो यहाँ पे जो फ्लोर है इसका दिया हुआ है लेंथ और ब्रेथ, और उसको पॉलिश करना चाहता है विनीत। क्लियर। कहता है the charges for polishing the floor is fifty rupees fifty two per square metre, what will the cost of polishing the floor of the room. तो जो रूम का है फ्लोर उसको पॉलिश करने का कितना कॉस्ट लग जाएगा ये हम लोग को बताना है। तो सबसे पहले हम लोग को यहाँ पे एरिया निकालना पड़ेगा कि फ्लोर का एरिया क्या है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे बना लेते हैं रेक्टेंगुलर फ्लोर। ये हमारा फ्लोर जो है इसको नाम कुछ दे देते हैं, जैसे मान लीजिए कि पी आई एन के हमने यहाँ पे नेम दे दिया। और इसका लेंथ की बात करें तो फ्लोर का जो लेंथ है वो हमारा कितना दिया हुआ है, 140 सेंटीमीटर, ये हमने मार्क कर लिया। और यहाँ पे जो हमारा ब्रेथ है, ब्रेथ फ्लोर का कितना दिया हुआ है, ये है 120 सेंटीमीटर, ये भी हमने यहाँ पे मार्क कर लिया। ठीक है, ये हम लोग को कर लेना है। ओके, अभी ना हमको यहाँ पे एरिया निकालना पड़ेगा, तो आइए हम पहले यहाँ पे एरिया निकाल लेते हैं। तो ये जो फ्लोर है ये कैसा है, रेक्टेंगुलर है, लेंथ और ब्रेथ है, तो हम लोग लिखेंगे एरिया ऑफ द फ्लोर, और ये हमारा हो जाएगा लेंथ इंटू ब्रेथ। ठीक है, तो लेंथ हमारा यहाँ पे कितना है 140 और ब्रेथ हमारा कितना है 120, और ये हमारा किसमें आएगा, तो सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। तो आइए इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं यहाँ पर, यहीं पर जल्दी से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ये हमारा 14 है, ये हमारा 12 है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 14 टू जा ट्वेंटी एट और 14 वन जा फोर्टीन, इसको ऐड कर लीजिए तो 8, यहाँ पे 6, वहाँ पे 1, 168 आया, 168। अब ये 2 जीरो यहाँ पे जो हमने छोड़ दिए थे ये हमारा यहाँ पे आ जाएगा, इतना हमारा क्या आ गया सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे जो कॉस्ट हमारा दिया हुआ है किसमें दिया हुआ है, स्क्वायर मीटर में दिया हुआ है। देखिए मीटर में दिया हुआ है लेकिन हमारा सेंटीमीटर में आया है, तो हम क्या करेंगे, इसको मीटर में लेके जाएंगे। तो मीटर में लेके जाने के लिए हमको टेन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो one six eight zero zero और इसको हम यहाँ पे जब टेन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो ये हमारा मीटर स्क्वायर में आ जाएगा। अब यहाँ पे हमने ऐसा क्यों किया, तो हमारे पास फॉर्मूला हुआ करता है कि one metre equal to one hundred centimetre, लेकिन यहाँ पे अगर हम वन मीटर स्क्वायर की बात करते हैं तब ये हमारा हुआ करता है टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आप लोग ध्यान रखिएगा। तो इसीलिए हमको यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर से मीटर में जाना था, तो हमने यहाँ पे क्या किया, टेन थाउजेंड से डिवाइड किया तो हमारा सेंटीमीटर से मीटर में चला गया। अब देखिए इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो ये तो एक जीरो हमारा कैंसिल आउट होगा। अभी हमारा यहाँ पे वन सिक्स एट बचा और ये हंड्रेड यहाँ पे रह गया है। हंड्रेड से अगर हम डिवाइड करते हैं तो ये डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा, यानी वन पॉइंट सिक्स एट हमारा मीटर स्क्वायर में आएगा। अब यहाँ पे ध्यान रखिए फिफ्टी टू रुपीज़ लग रहा है ना आ, एक मीटर स्क्वायर का, तो फिफ्टी टू से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा यहाँ पे कॉस्ट आ जाएगा फ्लोर को पॉलिश करने का। तो हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट नोट कर लेते हैं। So cost of polishing floor, और ये वन पॉइंट सिक्स एट इतना मीटर स्क्वायर है और एक मीटर स्क्वायर का कॉस्ट यहाँ पे लग रहा है फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पे हम लोग को मिल जाता है eighty seven point thirty six, that is आप यूँ कह सकते हैं eighty seven rupees and thirty six पैसे। इतना हमारा क्या हो गया आंसर। कैसे हम मल्टीप्लाई किए, तो देखिए मल्टीप्लाई करना बहुत ही आसान है। हम लोग जैसे मल्टीप्लाई करते हैं बस वही यहाँ पे हम लोगों ने यूज़ किया। यहाँ पे 52 से हम 168 को मल्टीप्लाई करेंगे, लास्ट में हम डेसिमल को यहाँ पे पुट करेंगे। तो अगर हम एट टू जा यहाँ पे देखें तो 16 हो जाता है और सिक्स टू जा हमारा twelve plus one that is thirteen हो गया, टू वन जा टू और हमारा एक बचा है तो कितना हो गया, थ्री हो गया। क्लियर, ये देख लिए। अभी हम पे क्रॉस पुट करेंगे, फाइव से करेंगे, फाइव एट जा कितना हुआ फोर्टी फोर हमारा बच रहा है और सिक्स सिक्स फाइव थर्टी और फोर थर्टी फोर हो गया और फाइव वन जा फाइव और थ्री एट हो गया। इसको आप ऐड करिए, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे थ्री और ये हमारा सेवन, ये हमारा एट, कितना आया एट सेवन थ्री सिक्स आया। अब देखिए यहाँ पे डेसिमल था ना हमारा, तो टू डिजिट के बाद हम डेसिमल रख देंगे तो कितना आ गया, जितना डिजिट हमारा रहेगा डेसिमल के बाद उतने डिजिट के बाद हम यहाँ पे पॉइंट रखेंगे। ठीक है, eighty seven point thirty six हमारा आ गया आंसर। ओके, तो इस तरह से मल्टीप्लाई करने के लिए भी यहाँ पे देख लिए। चलिए हम next question number six solve करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहता है हम लोगों से A carpet is six metre long and four point five metre wide. Carpet की लंबाई और चौड़ाई दी हुई है। कहता है find the area of the carpet, carpet का हमको एरिया निकालना है। Also find the cost of the carpet if it cost rupees forty five per square metre. एक स्क्वायर मीटर का कितना कॉस्ट लग रहा है, फोर्टी फाइव रुपीज़। तो हमको यहाँ पे जो कारपेट है इसका हमको कॉस्ट निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे मार्क कर लेते हैं, आ, बना लेते हैं एक पिक्चर कारपेट का। इसका कुछ हम नाम ले लेते हैं। चलिए यहाँ पे हम लिखते हैं एल ए आर जी, ये हमने नाम दे दिया। यहाँ पे लेंथ की बात करें तो लेंथ हमारा यहाँ पे सिक्स मीटर और ब्रेथ हमारा कितना यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव मीटर, ये भी मार्क कर लिए। तो आइए हम लोग हम लोग अब नोट करेंगे एरिया ऑफ द कारपेट. और ये हमारा क्या होगा, तो लेंथ इंटू ब्रेथ होगा हमारा, चूँकि ये रेक्टेंगुलर है। तो लेंथ हमारा यहाँ पे कितना है, सिक्स मीटर्स, तो सिक्स मीटर नोट किए। ब्रेथ हमारा कितना है, फोर पॉइंट फाइव मीटर्स, तो फोर पॉइंट फाइव मीटर्स नोट कर लिए। इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए सिक्स फाइव जा कितना हो गया, थर्टी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और थ्री हमारा बचा हुआ था, तो twenty four plus three twenty seven, twenty seven note कीजिए। और यहाँ पे डेसिमल के बाद एक डिजिट है, तो यहाँ पे आपका डिजिट, एक डिजिट के बाद डेसिमल आ जाएगा, तो इतना मीटर स्क्वायर। Twenty seven point zero है, तो इसको हम सिंपली यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी सेवन लिख सकते हैं, ट्वेंटी सेवन मीटर। और ये हमारा हो गया पहला आंसर, है ना। यहाँ पे कहा गया था find the area of the carpet, ये हमारा निकल गया। अब यहाँ पे कॉस्ट निकालेंगे और हम लोग लिखेंगे कॉस्ट ऑफ द कारपेट. तो जितना हमारा एरिया आया कारपेट का, और उसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे 45 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि वन मीटर स्क्वायर का क्या कॉस्ट लग रहा है, 45। तो 45 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। मल्टीप्लाई हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं इधर, ठीक है। ये देखिए हमारे पास क्या है ना, 27 है, इसको हम 45 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, देखिएगा। सेवन फाइव जो हमारा कितना हो गया, थर्टी फाइव हो गया। यहाँ पे थर्टी फाइव के लिए फाइव, फाइव टू जा टेन, टेन और हमारा कितना इधर थ्री आया तो थर्टीन हो गया, तो यहाँ पे वन थर्टी फाइव हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्रॉस लगाएंगे, फिर यहाँ पे हमारा आएगा वन जीरो एट आएगा, इसको ऐड कर लेंगे फाइव, यहाँ पे वन, यहाँ पे हमारे पास टू वन, कितना आ रहा है, ये आ रहा है हमारा वन टू वन फाइव, ठीक है। देख लिए इतना हमारा आ गया। ये क्या आएगा हमारा, रुपीज़ में आएगा, तो rupees one thousand two hundred and fifteen, ठीक है। इतना हमारा क्या आ जाएगा, कॉस्ट आ जाएगा किसका, तो कारपेट। तो चलिए हम इसको यहाँ पे आंसर नोट कर लेते हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन पे हमारे पास एक पार्क दिया हुआ, देखिए कहता है park is to be watered. Park में क्या करना है, हमको वाटर देना है।
If one side of the park is 4.2 metre, find the area to be watered. तो ये हम यहाँ पे बना लिए हैं। मान के चलते हैं कि ये हमारा स्क्वायर शेप का पार्क है और इसका जो साइड का लेंथ दिया हुआ है वो कितना है, 4.2 मीटर दिया हुआ है। हम इसका कुछ नाम दे सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे लेते हैं एल ए एन डी करके हम कुछ नाम दे दिए, आप कुछ और नेम दे सकते हैं। हमको एरिया निकालना है, find the area to be watered, यानी पार्क का एरिया निकालना पड़ेगा। तो ये स्क्वायर शेप का है तो साइड इंटू साइड करेंगे। नोट करेंगे हम लोग area of the park, that is यहाँ पे साइड मल्टीप्लाइड बाय साइड, और ये कितना, तो 4.2 मल्टीप्लाइड बाय 4.2, इतना हमारा क्या आएगा, तो मीटर स्क्वायर में आएगा। इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर, तो ये हमारा 42, ये हमारा 42, इसको मल्टीप्लाई किए तो टू टू जा फोर, टू जा एट, यहाँ से क्रॉस, ये हमारा फोर, टू एट जा, यहाँ टू फोर जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, इसको प्लस करेंगे, ये फोर, यहाँ पे सिक्स और ये सेवन और फिर यहाँ पे वन, इतना आ गया हमारा, आ गया वन सेवन सिक्स फोर। ध्यान दीजिए यहाँ भी डेसिमल और यहाँ भी डेसिमल, ठीक है, दोनों जगह डेसिमल है, तो टू डिजिट्स के बाद हमको डेसिमल पुट करना है यहाँ पर, यानी कि यहाँ पे हमारा डेसिमल आ जाएगा। तो 17.64 मीटर स्क्वायर हमारा आ रहा है क्या एरिया, किसका, पार्क का। तो इतना ही एरिया को हमको यहाँ पे वाटर देना पड़ेगा। तो हम लोग नोट कर लेते हैं। So area to be watered is equal to 17.64 metre square, ये हम लोगों का हो गया फाइनल आंसर। क्वेश्चन 8 कहता है which playground has bigger area, one that measures 50 metres by 40 metres और the other that measures 75 metres by 20 metres. तो दो प्लेग्राउंड्स हैं, दोनों का यहाँ पे मेजरमेंट दिया हुआ है। हम लोग को बताना है कि एरिया यहाँ पे किसका ज़्यादा है। तो पहले हम लोग यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, अ, टू फील्ड्स को, ठीक है, प्लेग्राउंड्स। पहले प्लेग्राउंड का नाम हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं, आ, कुछ भी ले सकते हैं। चलिए एल ले लेते हैं, आई ओ एन, ये मान लिए कि हमारा पहला प्लेग्राउंड है, ठीक है। और इसका जो है लेंथ वो कितना दिया हुआ है, तो 50 मीटर्स, और ब्रेथ कितना है 40 मीटर्स, ये हम यहाँ पे मान के चले। क्लियर। अभी दूसरा प्लेग्राउंड है, इसका भी हम लोग यहाँ पे कुछ नेम ले लेते हैं। तो इसका नेम हम लोग ले लेते हैं डी यू सी के, ले लिए, ठीक है, डी यू सी के ले लिए। इसका हम यहाँ पे ले लेते हैं लेंथ कितना, तो 75 मीटर्स, और ब्रेथ यहाँ पे कितना दे रखा है, तो 20 मीटर्स, ये हम यहाँ पे मार्क कर लिए, ठीक है, लेंथ और ब्रेथ मार्क कर लिए। अब हमको एरिया निकालना है, तो एरिया निकालना है तो आइए हम एरिया निकालते हैं।
हम लोग लिखेंगे area of playground L I O N और इसका होगा लेंथ इंटू ब्रेथ, तो यहाँ पे 50 और ब्रेथ कितना 40, इसको मल्टीप्लाई कर लिए तो ये हमारा हो गया फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और टू जीरो यहाँ पे आ जाएंगे, इतना क्या मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे एक एरिया आ गया। दूसरा प्ले ग्राउंड, इसको भी एरिया निकालते हैं, आ, लिखेंगे and area of playground D U C K, इसका लेंथ और ब्रेथ यहाँ पे देखिए 75 और ब्रेथ कितना 20, इसको मल्टीप्लाई किए 75 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 150 और यहाँ पे एक जीरो आ जाएगा तो 1500 यानी कि 1500 मीटर स्क्वायर। आप देख सकते हैं यहाँ पे एरिया किसका ज़्यादा है, पहला प्ले ग्राउंड का। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, नोट करेंगे area of the first playground is more, और ये हम लोगों का यहाँ पे आंसर कंप्लीट हो गया। तो हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया worksheet 1 के सारे क्वेश्चंस को। So thanks for watching, have a glorious day ahead.